मूर्गा अर्जुनी में स्कूल मूर्गा अर्जुनी के सरस्वती विद्याले यहां गोधिया जिले का एकुचस्तर का शिक्षा मंदिर है लेकिन शिक्षा का बाजा ही यहां इन दिनों हो रहा है जैसा की हम दर्शकों को बता देखी पिछले कई वर्षों से मनोहर भाई पटेल अकैडमी की और से नौफरवरी को दिये जाने वाले गोल्ड पुरसकार में यहां के स्कूल का नाम गौरविक किया गया था लेकिन यहां स्कूल भी और वेलसाइन तोर पर काम करते नजर आ रहा है इस पूरे मार्केट में केवल दो ही ऐसी दुकानों में स्कूल यूनिफर्म बेचने की अनुमती दी है जोकी सागर एमपोरियम नाम की यहां दुकान नीमस्तर के यूनिफर्म उझे दामों पर बेचती है हमारी टीम की पड़ता देखते है मियाद पैसटे में पैसट रुपह मिटर है पैसट रुपह मिटर है तो यह शेर्ट और यह ट्यूनिक вाढ के अज़सा फरॉपला नहीं है यहने फ्रॉप के जापन पैंट को है आपको हात गिरोट का भी पत्ला नहीं लगए आपको यह नाइलोन का है यह ली जाते है और फिर इसका रेट क्या है सर इस पर लिखा है मार्पी 40 रुपए 35 रुपए डिसकाउंट करके आप देते है यह डाल दीजेगा भया नाम क्या है सर दुकान का? अननल वस्तराले अर्जिनी मुर्गो धन्यवाद सागरवाले को मंजे एक इस यह निए कॉंट्रेक्ट दिया हुआ है यह निए कॉंट्रेक्ट दिया रहता है उसी शॉप से खरीदना पड़ता है अगर आप रखते है उस स्कूल का तो कुछ होता है क्या अब रहने के बाद भी स्कूल से कंप्लेंट आना आप माली के दुकान के? यहाँ पर यूनिफर्म रखते हैं? नहीं जी रखते ही नहीं है? नहीं है एक जानवी रेडिमेट है और एक तनाय रेडिमेट है कितने साल से आपकी शॉप यहाँ पर? रेडिमेट पंदरा साल से और आप यूनिफर्म भी रखते हैं स्कूल के? पहले रखते थे अभी नहीं है आप क्यों नहीं रखते हैं? अभी मतलब एक ही जागे दू ही जागे रहता है टीचर लोग भी थोड़ा कुछ आनकानी करते हैं यहाँ से नहीं वहाँ से लोग इसले नहीं रखते हैं जैसा कि आपने देखा पूरे मार्केट में केवल इस स्कूल की तरफ से दो ही दुकानों को अनुमती दी हैं क्योंकि यहाँ स्कूल कभी भी अपना यूनिफर्म बदल देखते हैं बेचेंगे अब क्या है देखो गो बनाते हैं जो बनाएंगा वी बेचेंगा, बुलाते तो है, बाकी जो बनाएंगा, बनाता है, वो बेचता है, यह उन्हों ने ने, हमने एक और जगा भी इंटरव्यू लिया, तो उनका कहना ऐसा है, कि सरस्वती कॉन्वेंट के जो प्रिंसिपल है, उन्हों ने यहां के जितने भी उन्हों को बुलाएं था स्कूल में, बुलाते हैं, पर उन्हों क्या है कि कभी बदल जाता है, तो बताते नहीं है, हमने बना लिया समझा, 4550, तो यह आपका नुक्सान हो जाता है, हमारा एक बार भुगत चुके है, इसलिए हम फिर इंटरेस नहीं लेते, तो फिर उन्हो यहाँ पूरा ममला या पूरे मार्केट में देखा जाए, तो स्कूल को संचाली करने वाली संस्था विशेश्टर तबके की है, और यहाँ दुकान भी उसी तबके की लोगों की है आप यूनिफार्म रखते हैं स्कूल के? यूनिफार्म स्कूल के बहुत कम, नहीं के बराबर सरस्वती कॉन्वेंट के रखते हैं? सरस्वती कॉन्वेंट के नहीं तो यहने क्या ऐसा कुछ स्पेशल है कि कि किसी पर्टिकिलर शॉप को ही वो कॉंटेक्ट दिया हुआ है कि स्कूल के युनिफर्म से वही रखेंगे ऐसा तो समझ में तो नहीं आया अभी तक बच्चों को अच्छी शिक्षा मिले इस हेतू इस स्कूल में बच्चों के माता-पिता अपने बच्चों का नाम दर्च कराते हैं और शिक्षा का व्यापार इन माता-पिताओं के जेब को काटता है आप युनिफर्म का काम करते हैं सर शॉप का ना अरजुनी ताहिल में जितनी स्कूल है, सब श्कूल के अनिफोर्म हम नगते हैई अन्यां पर मैंने अनुछ में तो सिधे बोला कि में पास आप ऐसा शौप है जिन मैंने मुझे मुझे बाइट डिया हुआ है कि आपको कांट्रेट मिला हो है स्कूल के दरफ से तो प्रिंसिपल ने मिटिंग मुलवाई थी और उस मिटिंग में सब भी जितने भी कपड़े के उद्दो करता है यहाँ पर उनकी सबकि मिटिंग में यह डिसाइड़ हुआ था कि आपको देना है तो यह सही है क्या ग्राउंड पर प्रेक से लोटने के बाद देखिए देश और दुनिया की तमाम खबरे और जाने केसे बच्चों के माता-पीता का क्या है कहना इस शिक्षा के व्यापार के बारे में देखते रहे हैं MNS News Live MNS News Live की खबर देखने के लिए MNS Hindi आप आजे प्ले स्टोस से डाउंड़ूट करें और हमारी चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेर करना बिल्खुल भी ना भूले तब तब के लिए धन्यवाद